तो दोस्तो अगर आप भी सोच रहे हो एक laptop खरीदने की तो ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाली है because मैं आपको recommend करूँगा कि कोई भी laptop या PC खरीदने से पहले इस वीडियो को end तक जरूर देख ले और अगर आपको PC ये laptop by chance अभी नहीं भी खरीदना है तो भी आपके ये वीडियो बहुत काम आने वाली है because आपकी knowledge बढ़ेगी और आप future में अगर PC ये laptop खरीदने जाओगे परपस हमारा यही रहेगा कि आप अपने लिए best laptop 2020 में कैसे select कर सकते हो उसके लिए मैं आपको बताऊंगा कि क्या क्या चीजें आपको एक laptop खरीदने से पहले check करनी होती है अगर आपको वो मालूम होगा तो आप अपने लिए best laptop select कर पाऊगे और इसके लिए बहुत ज़ादा ज़रूरी नहीं है कि आपको technical knowledge हो किसी भी चीज की बस आपको मैं इस वीडियो में जो जो चीजें बताऊंगा वो चीजें समझ करके आप भी अपने लिए एक अच्छा laptop select कर पाऊगे तो दोस्तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आये तो ज़रूर लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलना क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही knowledge भरी वीडियो ले करके आता रहता हूँ और साथी साथ मैं अपने कुछ recommended laptops के link में नीचे description में छोड़ दूँगा आप चाहो अपनी need के हिसाब से तो उनको check कर सकते हो और साथी साथ अगर आपका कोई सवाल है इस topic से जुड़ा हुआ तो आप नीचे comment box में या फिर मुझे instagram पे follow करके वहाँ पे मुझसे help मांग सकते हो तो दोस्तो सबसे पहली चीज अगर मैं आपको बताऊं कि laptop खरीदते वक्त आपको क्या ध्यान में रखनी चाहिए तो वो ये है कि आपकी क्या जरूरत है आपकी क्या need है जिहां पहला सवाल आपको खुझ से यही करना होगा कि आप laptop क्यों खरीदना चाहते हो आप उस laptop से क क्या काम लेना चाहते हो तो अगर आपने अपने आपसे यह सवाल पूछ लिया कि why you want laptop किस चीज के लिए आपको laptop चाहिए तो आपकी आधी problem तो वैसे ही solve हो जाएगी अब मान लीजिए कि अगर आपको basic purpose के लिए laptop चाहिए basic purpose यानि कि आपको सिरफ browsing करनी है videos देखनी है YouTube प करना है तो कोई आपको high end PC या laptop लेने की जरूरत नहीं है तो आपका कम पैसो में ही काम चल जाएगा और अगर आपको कुछ ऐसे काम करने है जिसमें आपको video editing करनी है कुछ heavy software चलाने है जैसे कि Photoshop वेगरा Corel drawer या फिर आपको multitasking करनी है काफी सारी screen लगा के कुछ ऐसा काम करन जैसे कि अगर मैं PC या laptop लेता हूँ तो मुझे video editing करनी होती है gaming करनी होती है तो उसके according मुझे high end graphics का PC चाहिए high end configuration का PC चाहिए या laptop चाहिए तो उसी के हिसाब से फिर मैं search करूँगा आगे तो सबसे पहले आपको यही देखने है कि आपको basic work के लिए laptop चाहिए या फिर आपको कुछ heavy task करने है क्योंकि अगर आपको basic work के लिए चाहिए तो आपका काम तो 30-35,000 के laptop से ही चल जाएगा तो क्यों आप 50-60,000 या उससे उपर का laptop खरीदेंगे तो जब आप यह decide कर लोग आपको देखनी होती है, पहले चीज उसमें से होती है processor, आपको processor select करना होता है कि आपको कैसा processor चाहिए और second चीज आपको उसमें RAM देखनी होती है थर्ड चीज उसमें आपको hard disk देखनी होती है कि आपको कितनी storage और कैसी hard disk उसमें मिल रही है चौती चीज आपको जो देखनी होती है वो होती है graphic card और उसके अलावा आपको display और battery ये सब चीजे भी laptop के अंदर खरीदने से पहले देखनी चाहिए तो अब हम कैसे पता लगा पाएंगे कि ये सारी चीजे हमारे laptop में अच्छी हों तो उसके लिए हम सारे parts को थोड़े से detail में समझेंगे कि processor क्या होता है और RAM क्या होती है किस चीज के लिए काम आते हैं कैसे काम के लिए कैसा processor कैसी RAM या फिर कैसी hard disk हमें चाहिए तो जब ये चीजे आप समझ जाओगे तो lifetime के लिए आपको मालूम पढ़ जाएगा कि कैसा laptop या कैसा PC मतलब कैसे buy करते हैं आप कभी भी धोखा नहीं खाओगे क्योंकि first time जब मैंने भी अपना PC या laptop buy किया था तो मुझे भी इतनी knowledge नहीं थी और मैंने भी गलत चीज़ सेलेक कर ली थी तो मैं चाहता हूँ कि अब आपको मैं बताई रहा हूँ तो lifetime के लिए आपको इस चीज़ समझ में आ जाएगी कि अगर आपको कभी भी laptop future में या कभी भी buy करना है तो आपको किसी की help की जरूरत नहीं पड़ेगी आप खुदी shop पे जाकर के अपनी चीज़ सेलेक कर पाओगे अब processor की बात करें तो processor mainly दो companies के आते हैं एक AMD के आते हैं और एक आते हैं Intel के जो कि mainly use होते हैं तो आप AMD के processor आज से कुछ साल पहले तक समझे जाते थे कि अगर आपको low budget का PC ये laptop लेना है तो उसमें ही वो मतलब ठीक रहते हैं अगर आपको high end configuration का लेना है laptop तो उसमें Intel के लोग ज़्यादा prefer करते थे लेकिन आजकल ऐसा नहीं है आजकल AMD के भी processor जो हैं आपको high end laptops या PCs बे भी काफी अच्छी performance देते हैं तो अभी ऐसा कुछ नहीं है but AMD के जो processor है थोड़े से सस्ते आते हैं लेकिन Intel के जो हैं लोग 90% वो ही use करना चाहते हैं लेकिन Intel के थोड़े से processor उनका rate जादा है यानि कि आपको एक processor में 3-4,000, 5,000 का भी difference देखने को मिल जाएगा same level के तो मैं आपको बता दूँ कि आपको उसमें tension लेने की ज़रूत नहीं है अगर आपके budget में AMD का processor अच्छा आ रहा है तो आप उसको भी buy कर सकते हैं अब साथी साथ मैं आपको बताना चाहूँगा कि इनकी series होती है जैसे कि AMD के Ryzen 3, Ryzen 5, Ryzen 7 आते हैं Intel के आते हैं i3, i5, i7, i9 processor तो यह i3, i5, i7 क्या है इसको देखके घबराना नहीं है इसमें मैं आपको यह भी समझाने वाला हूँ कि i3, i5, i7 ऐसे क्यों आते हैं और इसके साथ-साथ यह भी बताऊंगा कि i3, 5th generation, 6th generation, 7 generation आपको यह भी देखा होगा आपने कि हर processor में अलग-अलग generation होती है उसका भी मतलब हम समझेंगे तो Intel के जो processor है उनका नाम है i3 processor, i7 processor, i5 तो यह जो latest processor है, यानि कि पहले i3 आता था, फिर i5 आया, i7 आया, आप i9 चल रहा है अब क्या होता है कि इनमें cores होती है, i3 में यह उन्हों 2 core होती है, dual core होता है अब i5 जो होता है, उसमें 2-4 core तक हो सकती है अब जो i7 processor है, उसमें आपको 8 core तक मिल जाएंगी, ऐसे ही i9 में हो सकता है जादा core आपको देखने को मिल जाएं तो होता क्या है इन cores का मतलब कि आप समझी जाएंगे, मैं आपको एक example से बता देता हूँ तो जब कटोरी है वो आदे घंटे में नहीं, 15 मिनिट में ही खतम हो जाएगी यानि कि आदे टाइम में ही वो काम complete हो जाएगा तो ऐसे ही cores का होता है, कोई भी core अगर जादा होगी तो जल्दी काम खतम हो जाएगा तो इसलिए 2 cores हो है, वो कुछ काम कर पाएगी, 4 cores है, उससे जादा काम कम टाइम में कर पाएगी, तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये cores क्या होती है क्योंकि जितनी जादा core जिसमें हमें मिल रही है, उतना ही powerful वो processor होता है अब बात करते हैं आपको इसके साथ में generation भी देखने को मिलती है तो companies क्या होती है, जो अपना जैसे Intel 5 उनका processor आया तो उसको ना improve करने में लगी रहती है और हर साल उनो उसको improve करके नया version उसका launch करती है, जैसे कि 5th generation, 6th generation, 7th generation उसमें क्या करती है, उसकी जो ट्रांजिस्टर होते है उनका size छोटा करने में लगी रहती है और उसको compact और powerful बनाने में लगी रहती है अब size छोटा करने से क्या होता है, कि वो battery consumption भी कम करते है और उनकी performance भी अच्छी हो जाती है, तो performance उनकी अच्छी हो जाती है और battery consumption कम हो जाती है, तो उनका price भी बढ़ जाता है क्योंकि उस पर company एक साल, दो साल महनत करती है, फिर उसको launch करती है नई technology के साथ में तो आपको मालूम पढ़ गया कि यूनो, i3, i5 processor का क्या मतलब है और उसके अंदर जो generation होती है, वो उनका क्या मतलब है अब आपके काम के लिए कौन सा suitable रहेगा अगर आपको basic work करना है, browsing, सिर्फ videos देखनी है, email चेक करना है इस साथ चीज़े करनी है, तो आपको i3 processor भी आपके लिए काम कर जाएगा यानि कि दो course का processor काफी होगा अब उसमें आपको बताता हूँ कि अगर आपको जादा काम करना है, आपको video editing करनी है, 1080p में और आपको थोड़ी बहुत gaming करनी है तो आपको i5 processor लेना होगा, तो अगर आपको उससे भी जादा heavy काम करना है, यानि कि आपको 4K resolution में editing करनी है gaming करनी है, आपको high-end graphics के साथ में, तो आपको i7 या फिर i9 processor चुनना होगा तो यह simple है, जितना आपको जादा काम करना है, उतना आपको high configuration का processor लेना होगा और आपको उतने ही पैसे pay करने होगा, अब बात करते हैं RAM की, अब RAM की भी अलग-अलग generation आती है, लेकिन उसको बोला जाता है DDR3 RAM, DDR4 RAM, DDR5 RAM तो उसके में latest version, जो है वो improved version होते हैं और वो fast काम करते हैं, यानि कि जो RAM का काम होता है, read or write का data तो जितनी latest RAM होगी, उतने fast read or write आपके computer में वो काम करेगी, तो आपको जो है अपने processor के हिसाब से ही RAM भी select करनी होती है अगर आपका i3 processor आप ले रहे हो तो उसमें 4GB तक RAM आपका एनफ काम करके देगी आपको उसमें आपको 8GB या 16GB RAM लगानी कोई जरूरत नहीं है क्योंकि processor को जरूरत ही नहीं है जादा RAM की तो इसलिए अगर आप i3 लेते हैं तो 4GB RAM एनफ है अगर आप i5 processor लेते हो तो उसके हिसाब से 8GB की RAM आप लगा सकते हो 8GB की RAM लगाओगे तब ही आप उसको पूरी प्रॉपर तरीके से यूज कर पाओगे उसकी capacity को उसकी power को और साथी साथ अगर आप i7 लेते हो प्रोसेसर तो आपको 16GB की RAM तक की जरूरत पड़ेगी तब ही वो चीज ढंक से मतलब आप अपना multitasking जो आपको hardcore काम करने वो आप कर पाओगे और इससे बढ़ते हैं तो फिर आप उसको 32GB भी यूज कर सकते हो i9 लगाते हो तो यह जो combination एक idle combination माना जाता है बागी आप अपने हिसाब से इसको थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हो तो उससे थोड़ी सी performance जो इंप्रूफ हो सकती है अब बात करते हैं यहाँ पर तीसरे component की जो बहुत ही important है लेकिन बहुत सारे लोग इसको important नहीं समझते हैं वो है hard disk जी हाँ आपको अपने laptop में कैसी hard disk चाहिए यह भी बहुत important करता है क्योंकि आपकी performance जो है laptop या PC की hard disk पे भी depend करती है वो सिरफ एक storage की यह डिवाइस ही नहीं है तो मैं आपको बता दूँ कि आज से कुछ टाइम पहले तक यह अनो hddd ही चलती थी और वो ही हमारे पास एक option था लेकिन अब ना दूसरा option है उसका नाम है SSD यानि की solid state drive अब HDD और solid state drive में क्या difference है मैं आपको बता देता हूं अभी तक HDD आपको जाद तक laptop में देखने को मिलती थी लेकिन अब जो है जमाना SSD का है SSD जो है वो बहुत fast होती है उसकी जो read और write की जो capacity होती है वो काफी fast होती है speed उसकी काफी fast होती है HDD की जो होती है वो slow होती है क्योंकि HDD में moving parts होती है और SSD में chips वगएरा का transistor वगएरा का use के जाता है उसमें moving parts नहीं होती है SSD एक वो technology पे बनी हुई है जैसे कि आपके phone में memory card होता है लेकिन मैं आपको बता दूँ HDD जो है वो काफी सस्ती पढ़ती है और उसमें आपको काफी जादा expensive है और उसमें आपको storage काफी कम मिलती है तो इसलिए आपको अगर laptop में 1TB की hard disk लगानी है तो जितने में आप HDD लगा पाओगे उतने में आप SSD अगर लगाओगे उस price में तो आपको आदे या आदे से भी कम storage मिलेगी लेकिन आज के time में SSD होना laptop में बहुत ज slow work करने लगता है और आपको लगता है कि आपका laptop जो है वो खराब हो गया तो वो चीज़ डिपेंट भी करती है आपकी hard disk लेकिन अगर आप only SSD यूज़ करते हो तो storage बहुत कम हो जाती क्योंकि वो बहुत expensive है लेकिन आजकल combination आ रहा है laptop में आपको SSD भी देखने को मिल जाती ह और आपको साथ में 1TB की hard disk जो की HDD है वो भी मिल जाती है तो आप ऐसा combination वाला laptop चूज़ कर सकते है उसमें जो price balance भी हो जाता है और आपका जो operating system है वो SSD में install किया जाता है और भी आपके जो software है वो SSD में install हो जाते है और जो आपका laptop है वो काफी fast work करता है उसकी जो boot की speed है वो भी काफी तेज होती है read और write की speed भी काफी तेज होती है और you know जब update करते हो आप उसको laptop को तो भी काफी तेज होता है rendering वेगरा वो सब काफी तेज हो जाती है लेकिन आपका जो storage है वो आप 128GB और 256GB में काम तो चलेगा नि तो आपके जो data है वो आप HDD में store कर सकते हो य SSD जरूर हो हो सकता है SSD वाला थोड़ा सा महंगा होगा लेकिन वो आपकी laptop की you know life के लिए और performance के लिए काफी जरूरी है इसके बाद बाद करते है graphic card की अगर आपको you know आपके laptop में gaming करनी है video editing करनी है तो आपको उसके हिसाब से graphic card dedicated चाहिए ही चाहिए क्योंकि graphic card से ही आपके you gaming करनी है video editing करनी है तो आपको high resolution में चीज़े देखने के लिए graphic card आपके laptop में dedicated होना बहुत ज़रूरी है अब उसके अंदर भी RAM होती है जैसे कि 2GB का graphic card 4GB का graphic card तो अगर आपको जितना heavy काम करना है उतना आपको heavy graphic card भी आपके laptop या PC में लगाना ही पड़ता है तो अगर आप आपको उस तरीके का काम करना है gaming करनी है video editing करनी है तो आपको graphic card वाला laptop ही select करना है इसके बात बात करते हैं display की आपको पता है 13 इंच की display 14 इंच की display 15 इंच 16 इंच की display आपको laptop में देखने को मिलती है तो उस experience अच्छा होता है आपका जो देखने का होता है movies वेगरा या फिर कोई भी चीज़े होती है तो उसके हिसाब से आपको अपनी display भी select करनी होती है कि आपको कैसा काम करने डिस्पले तीन तरीके के होती है यह आपको HD display मिल जाएगी 720 पिक्सल की 1080p यानि की full HD display और आपको एक ultra HD display भी मिल जाती है इसमें आपको 4K videos वगरा का experience मिल जाता है जिसक कि HD display में आप कहीं न कहीं फिर मतलब बोर हो जाओगे आपको वो अच्छा experience नहीं मिलेगा इसके अलावा बहुत important चीज़ है battery laptop की क्योंकि अगर आपको laptop चलाना है और power नहीं है तो 5-6 गंटे यानो 7 गंटे का backup तो आपको laptop में मिलना ही चाहिए तो laptop खरीदने से पहले आप आपको ये भी चेक करना ही कि आपको fast charging का support मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है क्योंकि आज की date में fast charging अगर आपको laptop में नहीं मिल रही है तो मतलब मज़ा नहीं आता तो वो भी आपको चीज़े ध्यान में रखने है कि battery backup अच्छा हो और आपको साथ में fast charging का support मिल जाए और इसक आपको फिंगर्प्रिंट भी scanner भी आ रहा है laptop में क्योंकि आपको password से अपना laptop खोलने की जरूरत नहीं सिर्फ fingerprint टच करो आपका laptop जो है वो open हो जाएगा तो ये सब चीज़े जितना पैसा आप डालोगे उतनी आपको मिलती जाएंगी but main चीज आपकी जो performance है laptop की वो depend करती आ और जो चीज मैंने बताई hard disk पे और graphic card पे तो ये चार चीज़े आपको बहुत ज़्यादा ध्यान में रखते हुए अपने काम के हिसाप से select करनी है ऐसा नहीं कि आपको basic work के लिए आपने high end PC laptop ले लिए ज्यादा पैसे खर्च कर दिये और उससे आपका नुकसान ही होगा जब आपने using नहीं करनी तो इतनी heavy machine लेने का क्या फाइदा और अगर आपको heavy काम करना है और आपने अगर you know कम configuration बहला PC laptop ले लिया तो आप पच्ता होगे तो इसलिए ये सारी चीज़े जो मैंने आपको बताई ये सारी चीज़े ध्यान में रखते हुए भी अगर आप तो आप एक अच्छा laptop buy कर पाऊगे अपने लिए और मुझे उमीद है कि आपको इस वीडियो से काफी help मिलेगी अगर आपको इसके बारे में और जानना है तो मैं नीचे एक written article भी लिखके नीचे description में link छोड़ दूँगा आप वहाँ पर जाके ये जो सारी चीज़े मैंन आपसे नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए take care